भारत और कनड़े के रिष्टों के बीच तलखी कम होने के बजाए अब और ज्यादा बढ़ गई है ये पहली बार नहीं है जब खालिस्तानियों के समर्थन में कनड़ा खड़ा हुआ हो लेकिन इस बार जस्टिन प्रूडो ने एक आतंकी के समर्थन में भारत के खिलाफ अं उनकी कोशिशों को खारिज कर दिया जस्टिन ट्रूडो ने दोनों ही देशों के रिष्टों को दाव पर लगा दिया वो भी तब जब 16 लाग से ज्यादा भारतिये केनेडा में रहते हैं केनेडा का भारत में निवेश है अब ऐसे में सवाल है कि आखिर केनेडा के पी-म क ट्रूडो खालिस्तानियों से इतना प्यार क्यों है एक आतंकी के लिए ट्रूडो ऐसा आखिर क्यों कर रहे हैं दरसल कनेडा के मौजूदा प्रधान मंतरी जस्तिन ट्रूडो की लिबरल पार्टी के महज 158 संसद है वहीं कनेडा की 338 सदस्यों वाली संसद में बहुमत के एंडीपी के इस समय 24 संसद है ट्रूडो एंडीपी को नराज करने की स्थिती में बिल्कुल भी नहीं है साल 2019 और 2021 के चुनाव के नतीजों ने ट्रूडो को खालिस्तानी अलगाववादी नेता और उनकी पार्टी पर पूरी तरह से निर्भर कर दिया है ट्रूडो और एं चीन की दखल अंदाजी के शक पर विपक्ष ने जाच की मांग की इस मुद्दे पर जगमीज सिंग टूडो के साथ खड़े नज़र आए ऐसे में पीम टूडो ने जगमीज सिंग की शहिया कहे कि इनके इशारों पर भारत के खिलाफ ही मोर्चा खोल दिया है यही नहीं ट चालिस्तानी गतिवीधियों को भी पूरी तरह से शेदे रहे हैं बताते चले कि केनेडा में इस समय करीब साथ दशमलव साथ पाच लाख सिख है यह केनेडा की आबादी का लगभग दो दशमलव एक फीजदी है ब्रेटिश कोलंबिया में सबसे ज्यादा भारतिय रहते ह ट्रूडो भी दावा कर चुके हैं कि उन्होंने सबसे ज्यादा सिखो को अपने मंत्री मंडल में जगह दी है अब सवाल ये उठता है कि ट्रूडो की मजबूरी तो समझाती है लेकिन केनेडा खालिस्तान का समर्था नाखिर क्यो करता है तो इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि बैसाखी पर केनेडा में एक लाख सिखो की भीड जुटना मामूली सी बात है साल 2021 में हुई जनगर्णा के मुताबिक केनेडा की आबादी में सिखो की हिस्सेदारी दो दशमलव एक फीजदी है यही नहीं ये केनेडा का सबसे तेजी से बढ़ने वाला धार्मिक समू है भारत के बाद केनेडा दुनिया में सिखो की सबसे बड़ी आवादी वाला देश है ऐसे में मौजूदा समय में सिखसांसद और अधिकारी केनेडा सरकार में हर इसतर पर काम कर रहे हैं केनेडा में सिखो की बढ़ती आबादी चुनावी समीकरणों में भी काफी एहम हो ग झाले